दिल्ली सरकार के जेल मंत्री वसूली भाई बन गए हैं। वसूली भाई सत्येंद्र जैन अरविंद केजरीवाल जी के लिए वसूली करने का काम जेल में कर रहे हैं और ये गंभीर आरोप है। प्रशासन उनका है, जेल मंत्री खुद जेल में बंद है, तो वहीं से उन्होंने जेल में जो लोग प्रोटेक्शन चाहते हैं, प्रोटेक्शन मनी दो और जेल में सुविधाएं लो, प्रोटेक्शन मनी दो, जेल में मोबाइल चलाओ, प्रोटेक्शन मनी दो और जेल में मन मर्जी जिसको बुलाओ उससे मीटिंग करो, बात करो और जेल से ही प्रोटेक्शन और एक्सटॉर्शन का धंधा सत्येंद्र जैन जो अरविंद केजरीवाल सरकार के खास मंत्री हैं उन्होंने वो कर रहे हैं। यही कारण है, मैं आपको बताना चाहता हूं, यही कारण है अरविंद केजरीवाल जी अभी तक उनको मंत्रिमंडल से बर्खास्त नहीं किया। दिल्ली सरकार के जो जेल मंत्री है, जेल के अंदर जो है पिछले छह महीने से जेल से ही अपना धंधा चला रहे हैं। जेल में पिछले छह महीनों से वसूली कर रहे हैं और एक जो वहां पर ठग है sukesh chandrasekhar, उसको ही उन्होंने ठगने का काम शुरू कर दिया। और ये बात तब खुलासा हुई जब सत्येंद्र जैन खुद जेल मंत्री रहते हुए जेल के नियमों का उल्लंघन करते हुए ऐशो आराम की जिंदगी वहां गुजार रहे हैं। वो वहां मसाज भी करा रहे हैं, वो वहां मोबाइल फोन से बातें भी कर रहे हैं, वो जो की विटनेसेस हैं, मुख्य गवाह हैं, उनसे बात भी कर रहे हैं, धमका भी रहे उनको। जो को एक्यूज्ड हैं इस मनी लॉन्ड्रिंग केस में, जिसमें खुद सत्येंद्र जैन जी बंद हैं, उनसे वो पार्टी भी उनके साथ कर रहे हैं। और वो सारे वीडियो फुटेज सामने जब आए तो ये पता लगा जो सु-, sukesh chandrasekhar ने जब 7 अक्टूबर को माननीय एलजी साहब को पत्र लिखा कि जेल में हम ऐशो आराम से रहे, इसके लिए वो 2 करोड़ रुपया पर मंथ ले रहे, 10 करोड़ ले चुके अभी तक।